अर्शामलेकम देशियों कुकिंग से मरीम शेजाद का सलाम हो आज हम आपको हेर मास्क बनाने की रेसिपी देने जा रहे हैं जो के हमारे बालों में शाइन लेकर आएगा बालों में ड्राइनेस जो है इसको खतम करेगा और हमारे बालों के तमाम मसले जो हैं इससे हल होंगे तो चले इस मास्क की तयारी करते हैं यहां पर हमारे पास बनाना थे जो हमने लिए कॉंटिटी जो है वो आपने अपने बालों के हिसाब से लेनी है लंबे अगर आपके बाल है तो आप डेट से दो केले भी आप कर सकते हैं और साती हमने यहां पर जो था अंडा लिया था और इसी तरह आप बलंबे बाल हैं तो आप एक से दो अंडे भी आप कर सकते हैं यहां पर हमने एक अदत केला लेना है और साती हमने एक अदत अंडे का आपको बना कर बताएंगे साती हमने ओल का इस्तमाल करना है जो आपके बालों में सूट करता हो वो ही आप लीजिएग हमने ग्राइंडर में डाल दिया है अब हमने इन सब चीजों को मिक्स करना है और इसके हमने एक पेस्ट बना ले नहीं है तो चले इसको हम पेस्ट बनाते हैं इन तमाम चीजों के साथ अब हमने एक पेस्ट की शकर में तयार हो गया अब यहां पर आप देख सकते हैं कि यह पेस्ट जो हमने तयार की थी जिसमें हमने एक अदर अंडा लिया था हमने एक अदर जुथा बनाना लिया था साथ ही हमने एक दीबस्पून ड़ा था लेम़न जूस हमने एक टीज़पून लिया था और साथ ही हमने शहर डाल कर यह देखें जबरदर से हमने पेस्ट तयार कर लिया अब हम एं करना क्या है कि इन सबसे पहले बालों की रूटस पर लगाना नहीं उसके बाद तमाम सर लगां के बालों पे आपने अई कर लेना है तक्रिपन आपने इसको 30 मिनट तक या अगर आपने ज्यादा पाइम है यह तो आप तो आप इसके बाद आपने तो नहीं प्रिम मॉस्युन आपने सरा कर दोना के बाल जो हैं बहुत ही अच्छे होंगे उमीधा आपको यह जो मास्क है हमारा पसंद आएगा आप इसको ट्राइज जरूर कीजिएगा द्वाव में याद रखिएगा आपके साथ फिर मुलाकात होगी पेज पर हमारे पेज को शेर कीजिएगा यूटूब चैनल को सब्सक्